आपके बीच का ही कोई व्यक्ति कभी कोई लाल टेल लेकर आ गया और चल दिया उसी में बिजली की रौशनी खोजने भाईया लाल टेल लेकर बिजली की रौशनी नहीं खोजी जा सकती है इस सच को स्विकार करना है भीर का भी हिस्सा बनने का काम मत दिया भीर का हिस्सा कई बार लोग बन जाते हैं को चल डिया उसके साथ हो गए मत कीजी ऐसा ऐसा कीजिए अध्या तो अंत्ता नुक्सान होगा भीर का हिस्सा मत बनिये ससन्कित हो गए हम लोग को अंदर से ससन्कित होने की जरूरत नहीं होनी चाहिए और आप से हम गुजारिश करना चाहते है जाएए गाओं में लोगों को बताईए हिस्सेदारी जरूर सत्ता में हिस्सेदारी चाहिए निस्चित्रुप से सत्ता में हिस्सेदारी चाहिए लेकिन किस सत्ता में हिस्सेदारी चाहिए 2005 के पहले वाली सत्ता जिस सत्ता के रहते हुए क्या क्या नहीं हुआ इस बिहार में उसमें कुछ ML बन जाए इससे आपका काम चलने वाला है हिस्सेदारी निस्चित रुप से बैसे समात को चाहिए लेकिन उस सत्ता में हिस्सेदारी चाहिए जो सत्ता आपके लिए काम करे आपके बाल बच्वों के लिए काम करे उस सत्ता में हिस्सेदारी चाहिए हिस्सेदारी लिए पार्टी के अंदर भी अपनी हिस्सेदारी की बात किजिए लेकिन जो लोग उस तरह से समाज में भरम फैलाने की कोशिश करते हैं उनको रोकने कहां काम करना पड़े बरना आपके बीच का ही कोई व्यक्ति कभी कोई लाल्टेल लेकर आ गया और चल दिया उसी में बिजली की रौसनी खोजने भाया लाल्टेल लेकर बिजली की रौसनी नहीं खोजी जा सकती है इस सच को स्विकार करना चाहिए अगर बिजली की रौसनी खोजनी है तो भीर जहां बिजली है जिसने घरगर बिजली पहुँचाने का काम किया उसके साथ चलना पड़ेगा चलना पड़ेगा, अंत्वे मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, आप लोग सजा लोग हैं, परवुद्ध लोग हैं, भीर काम हिस्सा बनने का काम मत कीजिए, भीर का हिस्सा कई बार लोग बन जाते हैं, कोई चल दिया, उसके साथ हो गए, मत कीजिए ऐसा, ऐसा कीजिएगा वन्ता लुकसान होगा, भीर का हिस्सा मत बनिए, आप देखिये, जहां आपका हित है, आपके समाद का हित है, उसके साथ रहने का काम कीजिए, उसके साथ रहने का काम देश के दूसरे राज़ों की स्किति अलग हो सकती है लेकिन विहार में बैस समाज में लगभग सबी लोग OVC में आते हैं लगभग सबी लोग OVC में आते हैं OVC जो विरासत है डॉक्टर लोहिया की उस विरासत के हिसाब से कौन पार्टी चल लही है यही पार्टी चल लही जिस पार्टी के मंच पर आप सब लोग आज उपासती तो अगर आप चाहते हैं अपना इंट्रेस्ट तो भीर का हिस्सा मत बनिए आए सब लोग मिलकर के नितीज कुमार जी के हाथ को मजबूत करने के लिए गाओं गाओं में जाकर के लोगों को परसिखित करने का काम लोगों को बताने का काम किजिए तब जाकर आगे आपका भी भविस अच्छा रहेगा और विहार का भी भविस अच्छा रहेगा तो इनी सब्दों के साथ आपने अच्छा किया, कारकरम बहुत अच्छा हुआ, इसके लिए फिर से आपका धन्यवाद और विहारवर से जो लोग आए हैं, मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद करता हूँ, और भामा साजी के चर्णों में सरधा सुमन अरपित करते हुए अपनी बात समाप करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद